हेलो फ्रेंड्स विल्कम बाक तो मैं चैनल कुक बुक डेलिशिस आज हम बनाने जा रहे हैं वाटर मेलन रिंड डेजर्ट इसके लिए हमें चाहिए तरभूज का शिल्का, कोकोनेट पाउडर, कंदेंज मिल्क, ड्राइफूट, शुगर, एंद क्लोव्स यूशली हम सभी व पहले चिल्के के सबसे बाहरी भाग को चील कर निकाल लेंगे, अंदर के पोर्षन का एक थिक्निस मेंटेन करेंगे, अब हम एक गढ़ाई लेंगे और उसमें कुछ एक गलास पानी डालेंगे, पानी बॉल हो जाने के बाद उसमें कटेवे चिल्के बॉल करने के लिए डा फोल्ड होने लग करका के बाद हम इसे निकाल लेंगे अब हम शार्चियारकर एंगे इसके लिए हम एक कप फानी और एक कप शुगर बॉयल कर झालेंगे नो जैसे ही आज चीनी पानी में गुल जांए हम उसमें बॉयल के वे दर्पूच के छिल्ठेश के ढल देंगे इसे हम low medium flame में 10 minute के लिए रखेंगे हमें एक या दो तारवाजी चास्टी नहीं बनानी है थोरख खुबसुरत दिखने के लिए हम इसमें color और essence डालेंगे जो की optimal है मैंने इसमें एक चुटकी healthy और दो drops rose essence डाला है 10 minute burn करने के बाद हम गैस से उतार लेंगे छिलकी को चास्टी में ही रहने देगे अब हम इसकी stuffing त्यार करेंगे इसके लिए मैंने ही home made designated coconut powder लिया है आप चाहे ready made भी ले सकते हैं जिसे मैं एक pan में roast करूँगी जब ये थोरा brown color का हो जाए तो इसे निकाल कर एक ball में shift कर लेंगे अब हम roasted coconut powder में थोरा कटे हुए dry fruits एक दो चमच condensed milk डाल कर अच्छे से मिलाएंगे जितने में लड़ू जैसे बनने लगे हम उसे इतना ही condensed milk अड़ करेंगे ज़्यादा गीला नहीं करेंगे तो ये मेरी stuffing तयार है अब हम प्रपूज के चिलकी को शास्नी से बहार निकालेंगे इसमें हम एक एक स्टफिंग को एक साइड में डालेंगे स्टफिंग डालने के बाद इसे हम रोल कर खुल करेंगे और उसे एक long से बान देंगे जिससे मेरे रोल के हुए चिलके खुल ना पाए तो ये रहा हमारा तरबूज के चिलके की मिठाई आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए और हमें बताईए आपके एक स्टफिंग बहुत ही टेस्टी एंड घर में बना स्वीट्स और डेजर्ट अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब माइ चानल cookbook delicious, till then keep watching, thank you